हेलो एवरीवन, तो ये हमारा पहला लेक्चर रहेगा internal security के लिए, जो paper 2 के लिए हम थीम्स प्रिपेयर कर रहे हैं सभी, जैसे internal security, society, Indian economy, geography और एनवायरनमेंट से भी कुछ एक हम थीम उठा के आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ये पहला लेक्चर रहेगा आपका internal security का। इसमें हम बात करने वाले हैं mainly construction and deconstruction of narratives. अब narratives क्या होते हैं? जैसे एक नैरेटिव पाकिस्तान हमेशा चलाता है, एक प्रोपेगेंडा, प्रोपेगेंडा ऑफ कश्मीर का, कि Kashmir is an integral part of Pakistan, India ने इसे इलीगली क्या है ऑक्यूपाई किया है। तो ये एक नैरेटिव है। तो इस नैरेटिव के अगेंस्ट हम क्या चलाते हैं, काउंटर नैरेटिव, कि ये इंडिया का पार्ट है और इंडिया का ही एट प्रेजेंट इस पे होल्ड है। तो ये तो बात होगी हमारी narratives की। अब बात करते हैं concept of internal and external security. Internal security और external security में क्या क्या डिफरेंसेस हैं, कौन कौन सी फोर्सेस internal security के लिए काम करती है और कौन सी फोर्सेस external security के लिए काम करती है। अगर हम internal security की बात करें तो internal threats के लिए ये डील करती है, जैसे threats with in the country, और इसके लिए कौन से मिनिस्ट्री रिस्पॉन्सिबल है, वो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, जिसके अंदर आपकी सारी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस आती हैं, जैसे I T B P, B S F, सशस्त्र सीमा बल, C I S F, N S G, even N S G भी आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर ही आता है। और आसाम राइफल आपकी ऑपरेशनल किसके अंडर है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की, लेकिन इसका एडमिनिस्ट्रेशन कौन करता है, ministry of home affairs. To manage the internal security ये किसके अंडर है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। अब external security की बात करते हैं, जैसे जो भी थ्रेट, जो भी थ्रेट दूसरी कंट्री पोज करती है इंडिया पे, कि internal हमारे लोग हमारे लिए जो security सिनेरियो क्रिएट करते हैं वो है internal security में। लेकिन अगर दूसरी फोर्सेस, किसी दूसरी कंट्री की फोर्सेस हमारे लिए थ्रेट पैदा करती है, वो है external security, और उससे डील करने के लिए कौन आती है, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। अभी जैसे पाकिस्तान और चाइना को डील करना हो तो हमें वहाँ पे mainly Indian army, Indian navy, Indian air force, ये तीनों चीज़ें, ये मेन फोर्सेस काम करती हैं। So threats that India witness from outside, one from neighbourhood, second is beyond neighbourhood, that is extended neighbourhood. Extended neighbourhood जैसे अफगानिस्तान या फिर सेंट्रल एशियन कंट्रीज जितनी भी हैं, या फिर कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान, ये हमारी सेंट्रल एशियन कंट्रीज है। तो इसको हम बोलते हैं बियॉन्ड नेबरहुड। अब बियॉन्ड नेबरहुड में अभी यूक्रेन क्राइसिस है, ये कैसे अनफोल्ड होगा ये भी हम देखेंगे। उसके बाद नेबरिंग में है पाकिस्तान और चाइना, दो मेजर कंट्रीज है जो security सिनेरियो या security थ्रेट हमारे लिए क्रिएट करती है। अभी Nepal is a friendly country, but recently हमने देखा है कि कुछ इश्यूज एमर्ज हुए हैं रिगार्डिंग द बाउंड्री लाइन। काला पानी जो लिपुलेख पास है वहाँ पे, उसके रिगार्डिंग जो यूनिलेटरली नेपाल ने क्या किया, डिक्लेयर किया है अपना मैप। उस मैप में काला पानी जो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड की, उसको अपना एरिया बताया है without taking India into confidence. तो ये दोनों के बीच एक स्क्रिमिशेज है जो कि रिजोल्व हो सकती है ईजिली। और कुछ एक चीज़ें और कंट्रोवर्शियल नेपाल ने बोला है कि राम का जो बर्थ है वो नेपाल में हुआ था, ना कि अयोध्या में। तो ये भी कंट्रोवर्शियल उन्होंने काफ़ी स्टेटमेंट दी है। तो आगे चलते हैं कि अब कॉन्सेप्ट ऑफ national security क्या है। Concept of national security, national security को डिफाइन करने के लिए कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं, जैसे कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं आपके माइंड में कि किस तरह की national security आप चाहते हैं। सभी कंट्रीज़ की अलग अलग national security होती है, उनके बिलीफ होते हैं, उनकी वैल्यूज़ होती है, वे ऑफ लाइफ होता है। तो डिपेंडिंग अपॉन एवरी कंट्री सबकी national security की डेफिनेशन अलग अलग मिलेगी। तो every countries has a set of belief. जैसे एक कंट्री क्या होती है, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कंट्री किस चीज़ से मिलकर होती है। कि कंट्री में कुछ सबसे पहले प्री कंडीशन क्या है, एक आपके पीपल होने चाहिए वहाँ पे, दूसरा आपके पास डिफाइंड टेरिटरी होनी चाहिए। जैसे पॉलिटिकल मैप, इंडिया का पॉलिटिकल मैप देखेंगे उसमें आपको फिजिकल बाउंड्रीज दिखाई गई है इंडिया की क्या है। दूसरा क्या है, हिट्रोजेनस। अब ये आप देखिए, इसके बाद ये कंट्री की मैंने आपको डेफिनेशन दे दी। अब कंट्री के अंदर जो लोग रहते हैं, जो फिर गवर्नमेंट है, जो कि यहाँ के लोग हैं, उनके कुछ बिलीफ्स होते हैं, कुछ वैल्यूज़ होती हैं या फिर वे ऑफ लाइफ, उनको प्रिवेंट करने के लिए what we required forces और एक national security जो बहुत ऊपर बैठ के जो लोग बनाते हैं, ministry of home affairs, national security NSCN के अंडर, NSCIN, इसके अंडर जो लोग बैठे हैं बैठते हैं कैबिनेट सेक्रेटरी या फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से लोग, वहाँ पे ये national security तैयार किया जाती है। उसमें बिलीफ की अगर बात करें तो बिलीफ में क्या है, हार्मनी प्लस टॉलरेंस। दूसरा है वैल्यूज़, किस तरह की values, democratic value, and way of life is peaceful coexistence, कि दोनों के बीच पीसफुल को एग्जिस्टेंस होना चाहिए रिस्पेक्टिव। अगर मैं देखूँ तो चाइना के साथ हमने क्या किया है, Panchsheel agreement, Panchsheel agreement for the peaceful coexistence. Panchsheel, Panchsheel में क्या आता है आपका, हम एक तो दूसरों के internal अफेयर्स में नेवर वी विल इंटरफियर, ठीक है, और चार पांच पॉइंट और हैं उसमें, वो भी आप पढ़िएगा, लेकिन मैं अभी आपके साथ शेयर नहीं करूंगा क्योंकि लेक्चर बड़ा हो जाएगा। तो इसके बाद national security किसका अमलगमेशन है, belief, values plus way of life of the people for the peaceful coexistence. उसके बाद national security क्या है, प्रोटेक्शन ऑफ दिस, टी का मतलब क्या था यहाँ पे, टॉलरेंस, प्रोटेक्शन ऑफ बी का मतलब आपका क्या है, बिलीफ, बिलीफ के अंडर आपका हार्मनी आ जाता है। उसके बाद वैल्यूज, उसके बाद वे ऑफ लाइफ। ये क्या है, इंडियन वे ऑफ लाइफ। किसी और वे ऑफ लाइफ भी हो सकती है, अगर यूएस की देखें तो उसकी national security अलग हो सकती है, उनके ऑब्जेक्टिव अलग हो सकते हैं, लेकिन इसे इंडियन वे ऑफ लाइफ है। इंडियन वे ऑफ लाइफ हमारी डिमांड क्या रहती है, we want to remain in peaceful coexistence, कि हमारे नेबर भी खुशहाल रहें, हम भी पीसफुली रहें, हमें किसी की टेरिटरी एक्वायर नहीं करनी है अननेसेसरी, हमें कोई कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन में नहीं आना है किसके साथ, नेबरिंग कंट्रीज के साथ। So Indian national security demands peaceful coexistence, ये इंडिया का स्ट्रेटेजिक कल्चर है। हर एक कंट्री का कल्चर होता है। जैसे चाइना की बात करूँ तो China still now believe in expansionist policy, कि चाइना को अभी भी एक्सपेंशन करना है, 2050 तक ग्रेटेस्ट पावर बनना है चाइना को वर्ल्ड की, ये उनकी national security में है, या फिर उनके मिलिट्री एनालिस्ट बोलते हैं कि China want to become the stronger powers, the strongest power of the world. But India क्या चाहता है, इंडिया वांट्स पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, ये इंडिया की स्ट्रेटेजिक कल्चर है, अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट में नहीं आना। उसके बाद आते हैं traditional and non traditional security threats क्या हैं इंडिया के। ट्रेडिशनल थ्रेट्स वो हैं जैसे मिलिट्री मीन्स, जैसे इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ 1947, 65, 71 और 1999।
ये क्या होता है, मिलिट्री स्टेट्स, जैसे ट्रेडिशनल थ्रेट्स होते हैं मिलिट्री मीन्स से लड़े जाते हैं। Mitigation is also through military. अगर पाकिस्तान या फिर चाइना मिलिट्री का एप्लीकेशन करेगा तो India need to apply their own armed forces, वहाँ पे भी उनको अपनी मिलिट्री यूज़ करनी पड़ेगी। तो मिलिट्री का मिटिगेशन थ्रू मिलिट्री। अब non traditional security threats की बात करें तो हम नॉन मिलिट्री मीन्स, ये नॉन मिलिट्री मीन्स से ही डील होंगे, जैसे आपकी आर्म फोर्सेस, ठीक है, इसको arm forces, central armed police forces यहाँ पे आपका काम करती है non traditional security threats के लिए। उसके बाद एनवायरनमेंट, एक एनवायरनमेंट भी काफ़ी एनालिस्ट बोलते हैं कि it's a potential threats for many states, क्योंकि आने वाले टाइम में हमें पता है कि क्लाइमेट चेंज होने वाला है। क्लाइमेट चेंज से कितनी सारी प्रॉब्लम आएंगी एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जैसे फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम आने वाली है, वाटर स्कारसिटी की आने वाली है एनवायरनमेंट चेंज से। तो और भी क्या बोल रहे हैं कि प्रोडक्शन लेवल, जो प्रोडक्टिविटी है लेबर क्लास की, वो भी डिक्रीज होगी। अभी जो अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है हमारा, but due to climate change या फिर एनवायरमेंटल पॉल्यूशन डी अर्बनाइजेशन हो जाएगा, तो वहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम स्टार्ट एमर्ज होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो उसके बाद हेल्थ, अब हेल्थ में क्या है, जैसे कोविड नाइन्टीन, ये सब बहुत इस जनरेशन ने पहली बार देखा होगा कि एक बायो वारफेयर टाइप भी कुछ चीज़ हो सकती है कि कोविड नाइन्टीन ने किस तरह इंपैक्ट डाला हेल्थ ऑफ पीपल, माइग्रेंट्स पे। और उसके बाद वैक्सीन हेजिटेंसी को मैं डिफाइन करूंगा कि लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे थे ड्यू टू मिस इन्फॉर्मेशन। तो मिस इन्फॉर्मेशन भी क्या है आपका non traditional threats है, कुछ भी मिस इन्फॉर्मेशन आपकी सोसाइटी में फैलाई जा सकती है। पहले भी फैलाई थी कि कोविड नाइन्टीन से अगर कोई बंदा इन्फेक्टेड होता है तो he will die soon. Many people they committed suicide, even जो ब्यूरोक्रेसी में थे भी वो इन्फेक्टेड होने के बाद they committed this particular suicide. उसके बाद मॉरल वैल्यूज़, अगर मॉरल वैल्यूज डिग्रेड हो रही हैं इंडिविजुअल की सोसाइटी में रहते हुए, it is also a threat, non traditional threats है। And it requires more resources to tackle, क्योंकि ये non traditional threats हैं, हालांकि डायरेक्टली विजिबल नहीं है, that's why we require more resources. उसको ट्रैक करना थोड़ा मुश्किल है। हालांकि जो ट्रेडिशनल थ्रेट्स हैं उनको ट्रैक करना ईजी है, क्योंकि इनमें मोबिलाइजेशन होती है रिसोर्सेज की अक्रॉस द बॉर्डर. बॉर्डर के जो पैरेलली है उसमें आपको दिख जाएगी कि उन्होंने क्या क्या मोबिलाइज किया है। जैसे चाइना का भी देखिए, पैंगोंग सो लेक पे उन्होंने एक ब्रिज बनाया है, तो जो भी मोबिलाइजेशन वो करते हैं हमें पता है कितने उसने आर्मर्ड यूनिट वहाँ पे रखी है, कितने उनके नंबर ऑफ ट्रूप्स वहाँ पे प्रेजेंट है, तो उनकी मोबिलाइजेशन हमें पता चल जाती है ट्रेडिशनल थ्रेट्स में। बट non traditional threats में नहीं पता चलता, क्योंकि हमें पता है स्लीपर सेल जैसे भी काम करते हैं यहाँ पे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उनको ट्रैक कर पाना थोड़ा मुश्किल है। उसके बाद मल्टीपल फ्रंट ऑफ वॉर की हम बात करेंगे, कैसे area from where crisis can happen. जैसे 1947 की बात करूँ, वहाँ पे Pak front, one front war था। 1962 में चाइना फ्रंट, वहाँ पे क्या था, यहाँ पे भी वन फ्रंट वॉर था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जैसे सीनो पाक अलायंस हुआ धीरे धीरे, जब नाइनटीन सेवेंटीज़, एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ में इंडिया और दिस पाकिस्तान और चाइना का अलायंसेस बढ़ गया, तो हमें हमारे सिक्योरिटी एनालिस्ट बोले कि in future we may face a two front war, जिसमें चाइना और पाकिस्तान एक साथ टूट पड़ेंगे इंडिया के ऊपर। तो ये है multiple front, Pakistan on the western front, China on the eastern front. तो चाइना के साथ हमारा क्या है, अनरिजॉल्व बॉर्डर इशू, जैसे लद्दाख स्टैंड स्टैंड ऑफ हुआ था और गलवान वैली इंसिडेंट भी होता, ढोकलाम जो हुआ था हमारा चुंगी वैली में जो भूटान के साथ हमारा एक टाई अप है, डिफेंस एग्रीमेंट है भूटान के साथ, एक इशू वहाँ पे भी हुआ था 2017 में। उसके बाद वॉर क्या है, एक डेलिबरेट अटैक है on the sovereignty of country B. तो एक कंट्री दूसरी कंट्री बी के ऊपर अटैक करती है ऑन द सॉवरेनिटी, तो उसको वो क्या करना चाहती है, सबवर्स या फिर उसको अपने अंडर लेना चाहती है। तो इंडिया पाकिस्तान वो नाइनटीन सेवेंटी, मतलब नाइनटीन फोर्टी सेवन और नाइनटीन सिक्सटी फोर, सिक्सटी फाइव और सेवेंटी वन, ये उसी का आप इसमें लगा सकते हैं कि डेलिबरेट अटैक था पाकिस्तान के द्वारा ऑन द इंडिया। अब कॉन्फ्लिक्ट की बात करूँ तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, कॉन्फ्लिक्ट दो भी, अ, पार्टीज़ के बीच क्यों होता है? एक तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अगर देखें तो चाइना के रिस्पेक्ट में एलएसी को लेके, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को लेके एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। पहले दोनों के पेट्रोलिंग पॉइंट अलग-अलग होते थे, लेकिन वो रिजोल्व नहीं हुए, बॉर्डर को डिमार्केट नहीं किया गया, ठीक है, अभी भी अनडिमार्केटेड है। तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अभी भी है। हमारे आर्मी में भी जो जनरल हैं वो बोलते हैं कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वजह से हमें ये गलवान वैली इंसिडेंट झेलना पड़ा। उसके बाद इसका सॉल्यूशन क्या है, एक तो टॉक हो सकती है दोनों के बीच, जैसे अब मैं बताऊं तो more than fourteen, fourteen corps commander level talk हो चुकी है इंडिया और चाइना के बीच, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच भी, अ, कमांडर लेवल टॉक होती हैं, लेकिन उनके साथ डिफरेंट टाइप ऑफ रिलेशनशिप है। वहाँ पे हम मोर ऑफ एम्यूनेशन यूज़ करते हैं, हार्ड पावर का यूज़ करते हैं अगेंस्ट पाकिस्तान, लेकिन चाइना के साथ हम पॉलिटिको मिलिट्री डोमेन में बात करते हैं, जैसे पॉलिटिक्स भी वहाँ पे इन्वॉल्व रहती है, जैसे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर्स, या फिर काफ़ी हम टॉक पे डिपेंड करते हैं, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग नेशन है चाइना, और चाइना को भी पता है India is also strong nation. तो दोनों वहाँ पे मिलिट्री का यूज़ ना करके, हमें पता है कि लास्ट टाइम जो भी फायर हुई थी वो गलवान वैली इंसिडेंट में हुई थी, उससे पहले 30 साल तक या फिर 15-20 साल तक कोई फायर वहाँ पर नहीं हुई, ठीक है, एक्सचेंज ऑफ फायर नहीं हुई। तो ये पता लगाता है दोनों नेशंस की मैच्योरिटी कि टॉक से रिजोल्व कर सकते हैं opinion to build a consensus between. अगर कंसेंसस नहीं होता है तो एक पॉजिटिव और नेगेटिव फेलियर हम देखेंगे। पॉजिटिव फेलियर अगर, अ, पॉजिटिव कंसेंसस दोनों के बीच डेवलप होता है तो इशू रिजॉल्व हो जाता है, लेकिन नेगेटिवली कंसेंसस होता है तो we, we see some failure और it will lead to violence. तो दूसरा अगर देखें तो हम स्ट्रेटजी, ट्रेड एंड बॉर्डर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके जो रिलेशनशिप जो तय होती है दो देशों के बीच में, जैसे डिप्लोमेटिक टॉक और dialogue, fail to evolve consensus. अगर कंसेंसस नहीं होता दोनों के बीच टेंशन होती है विच लीड टू वायलेंस, फिर एक्सीडेंट, और ये नॉन डेलिबरेट है। उसके बाद दो एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे इंडिया चाइना वॉर हुआ 1962 में, इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ कारगिल में 1999। उसके बाद अगर इंपॉर्टेंट कमेटीज़, जैसे काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कौन सी कमेटी हम इसमें कोट कर सकते हैं, तो 1999 के बाद एक कारगिल रिव्यू कमेटी हुई। कारगिल रिव्यू कमेटी के अंदर एक और कमेटी थी, सब कमेटी, गोडबोले कमेटी, ठीक है, गोडबोले कमेटी। इस कमेटी, पर्टिकुलर कमेटी ने क्या रिकमेंडेशन दिया था, उसके बाद ये बोले कि India need to require a one border.
वन बॉर्डर वन फोर्स। तो माधव गोडबोले की जो कमेटी थी उन्होंने रिकमेंड किया था वन बॉर्डर वन फोर्स, ठीक है। उसके बाद हमें ये काफ़ी कुछ इंप्लीमेंट किया गया, जैसे सशस्त्र सीमा बल और आईटीबीपी और ये सब फोर्सेस, उनको मल्टीपल वर्क से हटा के सिर्फ एक फोर एक काम के लिए वहाँ पे उनका इंडक्शन किया गया। उसके बाद मैं देखूँ China experimenting with new fronts, जैसे supporting other country is countries to pin prick India. तो चाइना न्यू फ्रंट पे काम कर रहा है, जैसे एक तो साइबर फ्रंट पे, तो साइबर अटैक्स, साइबर जो टेक्नोलॉजी है उस पर ज़्यादा काम कर रहा है चाइना। और दूसरा जो कंट्रीज़ हैं नेबरहुड में इंडिया की, जैसे पाकिस्तान होगी, नेपाल होगी, श्रीलंका होगी, तो उनको वो पिन प्रिक करने, मतलब इंडिया को पिन प्रिक करने के लिए इन कंट्रीज़ का सपोर्ट गैदर कर रहा है। इनको इकोनॉमिकली क्या बना रहा है, वीकर, इनको डेब्ट ट्रैप में लेके आ रहा है, इनकी सॉवरेनिटी छीन रहा है, so that they can stand against India अगर चाइना चाहे तो इन द कमिंग टाइम। तो पाकिस्तान में काफ़ी इन्वेस्ट किया है चाइना ने, जैसे China Pakistan economic corridor, Gwadar port पे उन्होंने बहुत सारा, और काराकोरम हाईवे पे वो काम कर रहे हैं। दूसरा श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट, और नेपाल में भी बहुत कंस्ट्रक्शन जो प्रोजेक्ट्स हैं, या तो हाइड्रो पावर के हों या फिर रोड कंस्ट्रक्शन के हों, तो चाइना यहाँ पे भी काफ़ी इन्वेस्ट कर रहा है। पाकिस्तान की बात करूँ तो हाइब्रिड वॉर्स, हाइब्रिड वॉर्स क्या है, काफ़ी अलग हैं, जैसे डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन मैंने आपको बताई थी। उसके बाद इकोनॉमिक मैनिपुलेशन कैसे हो सकता है, fake currency, fake Indian currency notes का सप्लाई करके आपकी इकोनॉमी में, जिससे आपका इकोनॉमिक्स जो स्टेबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, डिसबैलेंस। उसके बाद नॉन स्टेट एक्टर्स का यूज़ कर सकते हैं आप, टेररिस्ट या फिर इंसर्जेंट्स का यूज़ करके, और militancy बढ़ा के किसी पर्टिकुलर एरिया में, तो नॉन स्टेट एक्टर्स ये ये इनका काम होता है। अब एक्टर्स की बात करूँ, एक्टर्स कितने टाइप के होते हैं, एक तो आपका स्टेट्स और दूसरा नॉन स्टेट। स्टेट्स में क्या है, जिसमें आपकी डायरेक्टली कंट्री, गवर्नमेंट या फिर कोई इंस्टीट्यूशन जो रिकॉग्नाइज है किसी कंट्री के द्वारा या फिर इंटरनेशनल इंटरनेशनली वो रिकॉग्नाइज है, तो उसको हम बोलते हैं इट्स अ स्टेट स्पॉन्सर्ड। दूसरा है नॉन स्टेट सेक्टर्स। दूसरा नॉन स्टेट सेक्टर्स में क्या है, जैसे सपोर्टेड और क्रिएटेड। तो नॉन स्टेट एक्टर्स को सपोर्ट कौन करता है, states for for their one particular objective. जैसे पाकिस्तान किसको सपोर्ट करता है, जैसे टेररिस्ट को जो हमारे यहाँ इंडिया में आने की कोशिश करते हैं कश्मीर में, टू डिस्टेबलाइज द रीजन. तो उससे क्या होता है, उनके प्रॉक्सी वॉर भी बोलते हैं उसको, हम मेनली बोलते हैं प्रॉक्सी वॉर। चाइना पाकिस्तान ही उसको लड़ रहा है, मेन ऑब्जेक्टिव है कि उनको डिस्टेबलाइज करना है रीजन और वो एक्वायर करना है। तो उनसे हम अगर डायरेक्टली देखें तो अगर पाकिस्तान डायरेक्टली कश्मीर में इन्वेड करेगा तो उसको मिलिट्री जवाब दे देगी, लेकिन जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं इन्फिल्ट्रेशन करके वहाँ पर आते हैं और पाकिस्तान कैन डिनाई कि ये पाकिस्तान नेशनल नहीं है, तो प्लोजिबल डिनाइबिलिटी वहाँ पे है कि this particular person does not have any Pakistan origin और इससे ये बिलोंग नहीं करता, तो प्लोजिबल डिनाइबिलिटी का क्लोज आप यहाँ पे डाल सकते हैं। नेक्स्ट है concept of sabotage and subversion. तो sabotage और subversion का क्या कॉन्सेप्ट है, जैसे स्ट्रेटेजी टू sabotage, इसका मतलब है वीक करने का, किसको, दूसरे नेशन को। ये कंट्री ए है, इसको वीक करने का क्या मतलब पर्पज़ है, जैसे क्या वीक कर सकते हैं हम इस पर्टिकुलर कंट्री का, जैसे value, belief, way of life, यही मैंने बोला था। तो इसको बोलते हैं हम साबोटाज। और ये स्ट्रेटेजी क्या है, subversion को क्या बोलते हैं, इट्स अ स्ट्रेटेजी, और जो एक्चुअली होता है उसको बोलते हैं साबोटाज। तो देर आर मीन्स, क्या क्या मीन्स है जिससे हम ये कर सकते हैं। जैसे हाइब्रिड वॉर में अभी मैंने बोला disinformation campaign, DC, EM क्या होता है आपका, Economic manipulation, fake Indian currency notes भी आप चला सकते हैं, एनएसए की यूज़ कर सकते हैं, जैसे non state actors, terrorist, infiltrators. और इसके बाद पिन प्रिकिंग बाय चाइना, जो चाइना पिन प्रिकिंग कर रहा है, हाफ फ्रंट वॉर लड़ रहा है, थ्रेट्स जैसे साइबर क्राइम्स जैसे, या फिर पाकिस्तान को इंस्टिगेट करके अगेंस्ट इंडिया, या फिर चाइना की जो लीजिंग लेके पोर्ट्स की, वहाँ पे अपनी सबमरीन भी वहाँ पे डॉक करने का। उसके बाद ये सब कैसे स्टेप्स हैं, ये subversion के स्टेप्स हैं। subversion एक मीन है, sabotage क्या है एक आपका एंड गोल। तो subversion is a mean, sabotage is a end goal. उसके बाद मैं देखूँ तो कॉन्सेप्ट ऑफ militancy क्या है। अभी militancy देखा होगा आपने, जम्मू कश्मीर militancy बार बार सुनते हैं आप, Jammu Kashmir militancy, north east militancy, वहाँ पे insurgency भी वर्ड यूज़ किया जाता है। तो militancy एंड insurgency में क्या डिफरेंस हम देखेंगे। तो militancy क्या है आपका, ये एक वायलेंस है अनस्टेबल करने का। तो मिलिटेंट का मतलब क्या होता है, मिलिटेंट, militancy मिलिटेंट वर्ड से बना है, मिलिटेंट। मिलिटेंट का मतलब क्या है, फाइटर, लड़ाका। तो मिलिटेंट वर्ड से बना है militancy, जहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं और they are fighting for one particular cause, उसको बोलते हैं militancy. और इसमें वायलेंस का इन्वॉल्वमेंट होता है और it is conducive and offensive because people will participate. यहाँ पे पीपल का पार्टिसिपेशन रहता है, जैसे insurgency, J and K insurgency, north east insurgency, यहाँ पे पीपल पार्टिसिपेशन है, ये पीपल की मूवमेंट बन जाती है जो वहाँ पे लोकल पीपल हैं। जैसे नॉर्थ ईस्ट में देखें, वहाँ पे पीपल पार्टिसिपेशन है, नॉर्थ ईस्ट उनके इंसर्जेंट्स को सपोर्ट्स है, वहाँ पे खाने की फैसिलिटी, रहने की फैसिलिटी, ये सब उन्हें लोकल पीपल प्रोवाइड कराते हैं। तो ये हो गया insurgency. उसके बाद अगर वो वायलेंस करते हैं तो वहाँ पे काउंटर वायलेंस भी होता है, सिक्योरिटी फोर्सेज वहाँ पे उनको काउंटर वायलेंस करती है। दूसरा है it's a frustration of people, जैसे पीपल की जो डेली लाइफ नीड है या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट नहीं दिया जा रहा उनको, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब है, डेवलपमेंट में कमी है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, तो रीजन अनस्टेबल होने के कारण फ्रस्ट्रेशन हो जाती है पीपल की, और ये एक फर्टाइल ग्राउंड हो जाता है रिक्रूटमेंट के लिए फॉर द टेररिस्ट. तो यहाँ पे लोकल पीपल जैसे बुरहान वानी और, और भी जो लोकल पीपल हैं वो क्या है, they become part of the militancy due to this under development. और इनको एक्सटर्नली स्पॉन्सर्ड भी किया जाता है, जो कि subversion है। मैंने बोला था subversion is a mean, subversion is a mean जो एक्सटर्नली स्पॉन्सर्ड कर रहा है कौन, पाकिस्तान। अगर मैं एग्जांपल देखूँ किस एरियाज में देखा जा रहा है, जम्मू एंड कश्मीर में, नॉर्थ ईस्ट में, और रेड कॉरिडोर एरियाज में Chhattisgarh and Jharkhand. And area affected by prolong violence lead to militancy. तो जब बहुत ज़्यादा दिनों तक अगर कोई एरिया इन्फेक्ट होता है किससे, या फिर अफेक्ट होता है किससे, वायलेंस से, तो वहाँ पे क्या लीड होती है, militancy. अगर हम देखें जम्मू एंड कश्मीर में नाइनटीन एटीज़ से, नाइनटीन एटीज़ से जैसे इलेक्शन फ्रॉड हुआ, उसके बाद एक्सोडस ऑफ वहाँ पे जो कश्मीरी पंडित का हुआ, उसके बाद काफ़ी वहाँ पे आर्मी ने ऑपरेशन चलाए, तो काफ़ी लोग मारे भी गए। तो प्रोलॉन्ग वायलेंस इस एरिया ने झेला है, विच लीड्स टू militancy फिर वहाँ पे देखी गई नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद पाकिस्तान ने उसको स्पॉन्सर्ड किया थ्रू नॉन स्टेट एक्टर्स। उसके बाद terrorism क्या क्या है, terrorism की क्या डेफिनेशन है। Terrorism is a systematic act to achieve political gain. एक पॉलिटिकल गेन आपको अचीव करने के लिए terrorism, जैसे वायलेंस का यूज़ करना होता है टू अचीव पॉलिटिकल गेन। अगर मैं पाकिस्तान के रिस्पेक्ट में बात करूँ तो पाकिस्तान का क्या मेनली, अ, उनके पीछे इंटेंशन है terrorism को यूज़ करने का और अचीव करना है पॉलिटिकल गेन। पॉलिटिकल गेन उनको क्या अचीव करना है कि जे एंड के वो पार्ट बनाना चाहते हैं किसका, पाकिस्तान का। तो ये उनका पॉलिटिकल, अ, क्या है, मेनली गोल है, ये उनका एंड गोल है। तो पाकिस्तान क्या है, स्पॉन्सर्ड प्लस किसकी हेल्प ले रहा है वो, लश्कर ए ताइबा, ये क्या है, नॉन स्टेट एक्टर्स। पाकिस्तान क्या है, स्टेट एक्टर। उसके बाद क्या हो रहा है, violence in J and K, militancy को सपोर्ट किया जा रहा है। अचीव क्या करना है इनको, अचीव इनको करना है J and K, Jammu and Kashmir. तो फोर्सिबली इनको स्नैच करना है, कन्वेंशनल तरीके से स्नैच नहीं कर पा रहे क्योंकि इनको पता है India is far superior in terms of military capability. तो अब ये नॉन स्टेट एक्टर्स का वहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद insurgency की बात करें, insurgency में जैसे condition created for violence, violence के लिए वहाँ पे कंडीशन क्रिएट की गई। जैसे अगर हम देखें arm forces special power act, AFSPA जिसको बोलते हैं, arm forces special power act, जो हमने नॉर्थ ईस्ट में देखा है, सबसे पहले कहाँ लगा था, ये आपसे क्वेश्चन है, आप बताइएगा। तो arm forces special power act 1958 है, if I am not wrong. तो insurgency में क्या होता है, जैसे ल-, अभी मैंने बताया कि लॉन्गर टाइम तक किसी एरिया में कोई वायलेंस होता है तो वहाँ पे लोकल पीपल के, अ, अंदर क्या हो जाता है, एक डिसबिलीफ हो जाता है। डिसबिलीफ और फीलिंग ऑफ एलियनेशन, मतलब वो मेन स्ट्रीम इंडिया से जुड़ाव महसूस नहीं करते, एलियनेटेड, अकेला महसूस करते हैं मेन स्ट्रीम इंडिया से। तो ये क्या था, ये क्या है, कंडीशंस है फॉर वायलेंस, यहाँ से वायलेंस आपका बढ़ेगा। उसके बाद ऑब्जेक्टिव इनका क्या है, टेरिटरी अंडरटेक करने का या फिर सेसेशन करने का। अगर हम देखें पंजाब militancy भी हुई थी 1984 में, जिसमें भिंडरावाला मारा गया था, ठीक है, वहाँ पे ऑपरेशन ब्लू स्टार भी चलाया गया। लेकिन अभी हम नॉर्थ ईस्ट की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या है, वो टेरिटरीज एक्वायर करना चाह रहे हैं। अब देखें ग्रेटर नागालैंड की डिमांड हो रही है, बोडोलैंड की डिमांड हो रही है, तो सब सेपरेट सेपरेट कंट्री वहाँ पे चाह रहे हैं। तो सेसेशन, मेनलैंड इंडिया से वो क्या चाहते हैं, सेसेशन, कि वो हमारा सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन हो, सेपरेट फ्लैग हो, तो इस तरह से वो उनकी डिमांड है। उसके बाद अगर मैं पंजाब militancy की बात करूँ तो वो भी एक पंजाब लैंड चाहते थे कि एक सेपरेट खालिस्तान, तो खालिस्तान मूवमेंट वो उन्होंने वहाँ पे चलाई थी भिंडरावाला ने 1984 में। तो ऑपरेशन ब्लू स्टार किया गया गोल्डन टेम्पल में, उनको मार गिराया गया। तो ये भी क्या है, एक उनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, टेरिटरी अंडरटेक करनी है, सेसेशन करना है, सेपरेट कंट्री की उनकी डिमांड है। तो इनको कौन सपोर्ट करता है insurgency में? सपोर्ट एक तो करता है स्टेट, जैसे स्टेट, और दूसरा नॉन स्टेट एक्टर्स, ये उनको एक्सटर्नल सपोर्ट आता है। दूसरा क्या आता है, among the people of that area, वहाँ के जो लोकल पीपल है वो भी सपोर्ट करते हैं टू अचीव ऑन टेरिटरी। अगर हम नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे, आप नागालैंड में जाएंगे या फिर इस तरह के जो कंट्रोवर्शियल एरियाज़ हैं वहाँ पे आप जाएंगे, अगर आप, आप आज भी प्लेबिसाइट करा लेंगे या फिर जम्मू एंड कश्मीर में प्लेबिसाइट कराने से क्यों डरता है इंडिया, क्योंकि वहाँ के लोकल पीपल की मेजोरिटी की डिमांड है, ठीक है, कि they want their own territory.
अब हम extremism की बात करेंगे। Extremism आपका मेनली क्या है, एक बिलीफ सिस्टम है। It's a belief system of an individual. जैसे हमने राइट विंग extremism देखा है जिसमें मेनली आपके हिंदू पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोग क्या है, वायलेंस क्रिएट करते हैं against the left wing extremism या फिर टेररिस्ट के लिए। तो राइट विंग का मैं आपको एग्जांपल दूँ कुछ वायलेंस, जैसे समझौता एक्सप्रेस पानीपत में ब्लास्ट किया गया था, तो इसके अंडर कर्नल पुरोहित, अगर कर्नल पुरोहित को आप जानते हैं। दूसरा आपका ये साध्वी, क्या नाम है इनका, ठीक है, तो ये बीजेपी के कोई भी लीडर है, पॉलिटिकल लीडर प्रज्ञा साध्वी कुछ, तो ये भी किस में एक केस में पकड़े गए थे जहाँ पे पानीपत समझौता ब्लास्ट हुआ था ट्रेन में। उसके बाद इनका एक बिलीफ सिस्टम है, जैसे अगर आप वायलेंस कर रहे हैं एक पर्टिकुलर रिलीजन के लोग तो दूसरे रिलीजन के भी लोग काउंटर वायलेंस वहाँ पे कर रहे हैं। तो लेफ्ट विंग extremism और life this right wing extremism, ये उन्हीं के एग्जाम्पल है। जैसे A is a political party, B is a political party, A political party compel करती है बी को टू एक्सेप्ट बी पार्टी, और किस तरह से उसको कंपेल करती है, थ्रू वायलेंस एंड extremism. अब concept of fault line, fault line क्या है, दो के बीच कुछ, जैसे दो सोसाइटी है, ये हार्मनी में नहीं रह रही, दोनों के बीच क्या है, मिसमैच या फिर गैप है, इतना गैप है, तो इस फॉल्ट लाइन को कौन एक्सप्लॉइट करता है, political parties for their own need या फिर कुछ और लीडर्स वहाँ के, टू डिस्टेबलाइज द रीजन। तो कॉन्सेप्ट ऑफ फॉल्ट लाइन क्या है, पॉलिटिकल क्लीवेज है दोनों के बीच, which is exploited by adversary, adversary इसको एक्सप्लॉइट करता है, एक्सपोजिंग वीकनेस टू एडवर्सरी। अगर दिल्ली राइट्स की बात करूँ तो यहाँ पे दो कम्युनिटी लड़ रही थी, एक तो हिंदू एक मुस्लिम। ये सब चीज़ें आपको डायरेक्टली आंसर राइटिंग में नहीं लिखनी है, बट मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद ये वीकनेस को एक्सप्लॉइट करती हैं क्योंकि सोशल हार्मनी नहीं थी दिल्ली में, वहाँ पे उसको मिस इन्फॉर्मेशन के द्वारा भड़काया गया। उसके बाद exploited by adversary for sabotage and subversion. उसके बाद इसका क्रिटिसिज्म क्या है कि internal functioning of the government, अगर internal functioning of the government या फिर गवर्नेंस ठीक नहीं है तो पॉलिटिकल गैप और ज़्यादा बढ़ जाएगा, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक ठीक नहीं है तो पॉलिटिकल क्लीवेज और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। उसके बाद सिविल सर्वेंट जो बुक्स में लिखते हैं, डिस्क्लोज करते हैं इनर एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शनिंग, किस तरह से फंक्शनिंग हमारी गवर्नमेंट करती है। उसके बाद इंटेलिजेंस ऑफिशियल कुछ बुक लिखते हैं फिक्शन स्टाइल, जिसमें जिसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन वो रिवील कर देते हैं। तो वो इन्फॉर्मेशन कौन है, एडवर्सरी यूटिलाइज करता है फॉर their own gain. तो adverse countries get deep insight about operation, तो develop preemptive step, next time वो प्री एम्प्टिव स्टेप ले लेंगे before India take any any particular step. तो ये एक क्वेश्चन भी पूछा गया था, जैसे एक आईबी से थी कैंडिडेट सिविल सर्विस एग्जाम में, इंटरव्यू में, उनका थर्ड या फोर्थ इंटरव्यू था, आ, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, शायद गुंजन था। तो उनसे क्वेश्चन पूछा गया था, since you are in IB, intelligence bureau में आप काम कर रहे हैं, तो अगर आपको एक मौका दिया जाए एक बुक लिखने का जिसमें आप अपनी एक्सपीरियंस शेयर करें, जिसमें आपने थ्रू आउट लर्निंग जर्नी क्या क्या सीखा है, कुछ ऑपरेशन किए हैं, क्या आप वो बुक लिखेंगे? तो उनका जवाब था कि मैम मैं लिखूँगी अगर उससे कुछ हमारे कंट्री में या फिर मैं मेरी नॉलेज शेयरिंग से काफ़ी कैंडिडेट्स को या फिर काफ़ी लोगों को ये पता लगता है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो किस तरह से काम करती है, क्योंकि इंटेलिजेंस ब्यूरो जिस तरह से काम करती है या फिर रॉ काम करती है वो काफ़ी लोगों को पता नहीं है, ये बहुत सीक्रेटिव है। तो ये उनसे एक्सपेक्टेड भी नहीं है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो का कोई लोग वहाँ पे या फिर कोई एम्प्लॉय एक बुक लिखे बहुत सीक्रेटिव वे में, तो उनके काफ़ी कम मार्क्स आए, ये देखने को मिला। उसके बाद जुलाई 2021 में जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑर्डर था कि all official belonging to intelligence shall be prohibited to write the book, ठीक है। अब जी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की बात कर लूँ, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप में जो लोग काम करते हैं सभी के सभी mainly central arm police forces से आते हैं। इसमें अगर मैं बात करूँ कि अभी एसपीजी, अभी पंजाब में जो एसपीजी की प्रोटेक्शन थी तो प्राइम मिनिस्टर का कॉन्वॉय को रोका गया एक पर्टिकुलर ब्रिज पे, तो उस मोमेंट का कैसे पता चला कि लोगों को यहाँ से प्राइम मिनिस्टर का कॉन्वॉय गुजरेगा, तो ये भी एक Security ब्रीच थी कि स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के लोग अगर इन पब्लिक या फिर मीडिया में लीक कर दे कि ड्यूरिंग प्राइम मिनिस्टर की जो प्रोटेक्शन में हम वेयर हाउसेज जैसे सेफ हाउस कौन सा होता है, कौन सी लोकेशन की होती है, प्राइम मिनिस्टर का कैसे एक्सट्रैक्शन होता है, बुलेट बुलेट प्रूफ गाड़ियों में कौन कौन से शीशे, कितनी एम एम की बुलेट उसको पर्टिकुलर ग्लास को पीर्स कर सकती है, चीर सकती है, और किस तरह से हमारा सभी काम में मतलब एक सिस्टम है प्राइम मिनिस्टर को प्रोटेक्ट करने का। अगर वो लीक कर दे तो वो एडवर्सरीज को क्या है, उसको एक्सप्लॉइट कर सकता है ना ऑलरेडी। तो अब कॉन्सेप्ट ऑफ नैरेटिव की बात करते हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है इनका, टू कंट्रोल माइंड। अभी चाइना की मैं बात करूं, चाइना किस तरह की आपको लगता है, एक तो माइंड गेम खेलता है चाइना काफ़ी, तो वो without taking any weapon, without firing any bullet, China क्या है उनको अपनी मीडिया का यूज़ करता है। तो ग्लोबल टाइम्स जो मीडिया है उनका, ग्लोबल टाइम्स काफ़ी उन्होंने देखा होगा आपके वीडियोग्राफी या फिर कुछ एक आर्टिकल ऐसे लिखे जिसमें चाइना को एज अ पावर प्रोजेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो it it is a information war, तो चाइना इंफॉर्मेशन वॉर पे ज़्यादा डिपेंड करता है टू फर्दर देयर नैरेटिव या फिर objective to control the mind of the adversary या फिर इंडिया का माइंड कंट्रोल करने के लिए। तो दूसरा क्या है, ये साइकोलॉजिकल वारफेयर खेलता है। तो बार बार अपने आप को इकोनॉमिकली सुपीरियर, मिलिट्री सुपीरियर बताने के लिए बता बताकर तो ये दूसरे वाले को क्या सोचने पर मजबूर करता है कि we are inferior in terms of economy, in terms of army. तो ये माइंड कंट्रोल करता है। एक इनका मेन क्या था, military strategy, Sun Tzu the art of war, कभी वो बुक पढ़िएगा, art of war by Sun Tzu, ठीक है, वो पढ़िएगा, उसमें आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद एक स्टोरी होती है फॉर कंजम्पशन ऑफ पीपल को, आ, मतलब उनके लिए, who manufacture state media academia and influences. उसके बाद एक नैरेटिव तैयार करते हैं हम, attempt to influence people's opinion, people का ओपिनियन इन्फ्लुएंस करने के लिए।
उसके बाद देखें तो हम modern history after world war two, world war two के बाद क्या था, कोल्ड वार हुआ, किसके बीच, दो मेजर सुपर पावर के बीच, रशिया एंड अमेरिका। तो यूएस एंड यूएसएसआर के बीच क्या हुआ, cold war after world war two. उसमें क्या नैरेटिव था, दो नैरेटिव थे। एक तो कम्युनिज्म, जो कौन स्पॉन्सर कर रहा था, कम्युनिज्म स्पॉन्सर कर रहा था आपका यूएसएसआर। वो क्या था आपका, वो था आपका एंटी, मतलब डिक्टेटरशिप, एंटी पीपल था। Anti people means, anti people तो किस तरह से था, एक कैपिटलिस्ट था, फॉर पीपल, डेमोक्रेसी। तो एंटी पीपल में आपका ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन कम्युनिज्म था कि वहाँ पे गवर्नमेंट विल टेक, तो government will take steps for the betterment of the people. लेकिन कैपिटलिस्ट में आपको डेमोक्रेसी मिल रही थी, पीपल देमसेल्फ विल टेक, तो वहाँ पे आपको फ्लरिश करने का स्टेट्स का उसमें ज़्यादा इंटरफेरेंस नहीं था। तो मार्केट फोर्सेस, मार्केट उसमें ज़्यादा रोल प्ले कर रही थी। लेकिन आपका कम्युनिज्म में क्या है, यहाँ पे स्टेट ज़्यादा क्या कर रही थी, रोल प्ले कर रही थी। उसके बाद 1947 में हम मॉडर्न टाइम में देखें इंडिया के रिस्पेक्ट में, state has to play primacy in development activities, क्योंकि 1947 में इंडिया ने एक मिक्स्ड मॉडल अडॉप्ट किया था जिसमें एक सोशलिस्ट मॉडल भी था और दूसरा कैपिटलिस्ट मॉडल भी था। सोशलिस्ट मॉडल में इंडिया ने क्या-क्या उसमें किया, जैसे काफ़ी इंडस्ट्रीज़ या फिर पी एस यूज़ और इस तरह के एग्रीकल्चर को अपने हाथ में लिया और उसमें क्या है, इन्वेस्टमेंट किया। तो वहाँ पे उस टाइम इंडिया में इन्वेस्ट करने लोग नहीं आ रहे थे, लोगों के पास भी पैसा नहीं था, प्राइवेट क्लास या फिर कॉर्पोरेट कल्चर इतना डेवलप नहीं था। तो इंडिया ने खुद वहाँ पे क्या किया, गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट उसमें डाली। तो इन्वेस्टमेंट डालने के बाद काफ़ी इंडस्ट्रीज़ वहाँ पे चली, कोल इंडस्ट्रीज़, ठीक है, पावर इंडस्ट्रीज़, काफ़ी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़, तो इस तरह की इंडस्ट्रीज़ चली, लोगों को वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिला। तो इस तरह से इंडिया ने वहाँ पे क्या किया उस time 1947 according to the need of the time वहाँ पे उन्होंने एक्ट किया। उसके बाद enlarge its role to this extent that role in every dimension of our life. तो स्टेट एक यहाँ पे सुप्रीम बन गया धीरे धीरे। अब बात करते हैं हम concept, conventional and sub conventional doctrine. Conventional में क्या है आपका, स्टेट वर्सेस स्टेट, जैसे दो स्टेट आपस में भिड़ रही है तो वो है आपका कन्वेंशनल थ्रेट्स भी और स्टेट्स वर्सेस स्टेट्स, जहाँ पे मिलिट्री वर्सेस मिलिट्री होती है। दूसरा है आपका सब कन्वेंशनल, जहाँ पे स्टेट वर्सेस मिलिट्री, मिलिट्री या फिर प्रॉक्सी वॉर, ये आपको मैंने पहले ही बता दिया है। उसके बाद nuclear capability act as a shield. अब बार बार पाकिस्तान कौन सा कार्ड प्ले करता है कि we are also a nuclear capable nation, तो न्यूक्लियर कार्ड बार बार पाकिस्तान प्ले करता है, लेकिन इस ब्लफ को इंडिया ने हटा दिया क्योंकि आफ्टर पुलवामा इंसिडेंट हमने क्या कौन सी स्ट्राइक की थी, Balakot air strike. We went into Pakistan territory, वहाँ पे सभी जो उनके टेररिस्ट लॉन्च पैड थे वो हमने क्या कर दिए, डिसमेंटल, और वहाँ पे उड़ा दिए गए वो सभी टेररिस्ट लॉन्च पैड। तो वहाँ का उनका ब्लफ कॉल किया गया इंडिया के द्वारा। उसके बाद ये था हमारा सब कन्वेंशनल डॉक्ट्रिन, जो बार बार पाकिस्तान बोलता है कि we are also nuclear capable, तो इंडिया ने इसको ज़्यादा ध्यान में नहीं दिया बट अपना ऑपरेशन कैरिड आउट किया। उसके बाद A and S, actor and national this national security warfare by other means, B develop responses at security level, retaliate in such a way that it is below nuclear war. तो इसमें क्या है आपका सब कन्वेंशनल डॉक्ट्रिन में कि एक पर्टिकुलर नेशन इस तरह से आपस में फाइट करेंगे या फिर एकदम टोटल फुल फ्लेज फाइट ना करके, जैसे इंडिया और चाइना के बीच अब रिस्पेक्ट में हुआ था, जैसे कुछ एक मतलब लाख की सेना में फिफ्टी थाउजेंड फोर्सेस थी दोनों, अ, अ, दोनों आर्मीज़ की वहाँ पे, तो एक सब कन्वेंशनल वारफेयर या below potential, below a threshold, एक थ्रेशोल्ड से नीचे ही रह के दोनों कंट्रीज़ को फाइट करनी है। तो इसमें हम क्या अवॉइड कर सकते हैं, एक फुल ब्लोन वॉर जिसमें न्यूक्लियर वॉर का भी यूज़ हो सके। तो इस तरह से आप देखिए, तो this is the first lecture. और if anybody wants to learn the, the art of essay writing, वो यहाँ पे essay writing for CAPF paper 2 YouTube defence studies channel पे जाके इसको एक्सेस करता है। और more than 22 videos are there and please download the app of this defence studies. यहाँ से आप ऑल इंडिया ओपन टेस्ट भी एक्सेस कर सकते हैं। And regarding this Telegram channel, यहाँ पे भी आपको बहुत important P D Fs and study material for CAPF and CDS examination आपको यहाँ से मिल जाएंगे। सो।